साथियों, मैं Seema Gupta आज आप सभी के बीच अत्यंत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने वाली हूँ। और वह विषय है, परीक्षा में सफलता के लिए रिवीजन का सही तरीका क्या होना चाहिए। परीक्षा में सफलता के लिए रिवीजन का सही तरीका क्या होना चाहिए। कई बार यह देखा गया है कि हमारे जो युवा साथी हैं वे किताबें तो खरीद लेते हैं, लेकिन वे रिवीजन पर फोकस नहीं करते हैं। वो इस कन्फ्यूज़न में रहते हैं कि किस पुस्तक को कैसे शुरुआत की जाए, कैसे पढ़ा जाए और कब कब पढ़ा जाए आदि तमाम प्रकार की समस्याएँ उनके साथ रही हुई है, जिसके कारण वे किसी एक पुस्तक को अच्छे तरीके से पढ़ नहीं पाए हैं। और आप सभी को बताना है कि सबसे पहले आप रिवीजन के पूर्व हमेशा अपने पुस्तकों का चयन कर लें कि आपको कौन सा पुस्तक पढ़ना है और कौन सा पुस्तक नहीं पढ़ना है। जब तक आप अपनी पुस्तक को चयन नहीं करेंगे तब तक साथ ही रिवीजन आपका कंप्लीट नहीं हो पाएगा। और विदाउट रिवीजन आप परीक्षा में सफलता प्राप्त नहीं कर सकते हैं, क्योंकि रिवीजन ही आप सभी के प्रश्नों को सही उत्तर आपके द्वारा देने के आपको स्टेबल बनाता है। तो आइए जानते हैं कि परीक्षा में सफलता के लिए के लिए रिवीजन क्या क्या सही तरीका होना चाहिए। साथियों, ये जो भी मैं चर्चा कर रही हूँ ये स्वयं मेरे द्वारा इम्प्लीमेंट किया गया है, वो चीज़ मैं आपको बता रही हूँ। अब वो ये बताना चाहती हूँ कि सबसे पहले साथियों, मैं अपने प्रत्येक विषय के लिए एक बुक्स निर्धारित कर लेती थी कि मुझे यही बस किताब पढ़ना है, चाहे कोई कितना भी तारीफ़ करता कि नहीं ये किताब बहुत अच्छा होता है, इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इस साल फंसा है आदि तमाम प्रकार के, लेकिन मैं किसी का उतना वो नहीं करती थी, क्योंकि मैं सबसे पहले अपने परीक्षा से संबंधित सिलेबस का अध्ययन करती थी और देखती थी कि जो मैं किताब का चयन की हूँ क्या उससे क्वेश्चन पूछा जा रहा है या नहीं पूछा जा रहा है। जब मैं अपने प्रश्नों का विश्लेषण कर लेती थी, परीक्षा से संबंधित सारे टॉपिक का अध्ययन कर लेती थी और मुझे लगता था कि हाँ ये किताब सफिशिएंट है, फिर मैं उस पुस्तक के ऊपर टोटली विश्वास के साथ उसको पढ़ना आरंभ कर देती थी। और हर पुस्तक को साथियों मैं एक मित्र की भांति संबंध बनाई हूँ, जिसके कारण उस पुस्तक ने सदैव ही मेरा साथ दिया है। और आज भी साथियों एक गुड हॉबी के रूप में मेरा एक हॉबी है स्टडी करना, पुस्तकों को पढ़ना। और इस समय मैं मोटिवेशनल बुक्स वगैरह, personality development and biography, autobiography, ये सारे जो बुक्स हैं उसको बहुत ही अच्छे से पढ़ रही हूँ। लेकिन यहाँ पर डिस्कस हो रहा है आपके उज्जवल भविष्य के संबंध में। और उज्जवल भविष्य कैसे होगा? आप अपने लक्ष्य की जब पूर्ति करेंगे। और लक्ष्य क्या है आप सभी का इस समय वर्तमान में कि संबंधित परीक्षा में सफलता प्राप्त करना, क्योंकि वर्तमान में अभी हाल फिलहाल आप लोग का यही लक्ष्य है। तो साथियों, जब मैं पुस्तक का जब चयन कर लेती थी उसके बाद क्या करती थी, पहली रीडिंग में, फर्स्ट रीडिंग में मैं उस किताब को बहुत ही तेज़ गति से पढ़ती थी, लेकिन इतना भी तेज़ गति से नहीं पढ़ देती थी कि जो उसके इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं वो दरकिनार हो जाए। कभी भी ऐसी गलती आप बिल्कुल ना करिएगा। पढ़िए, लेकिन एक स्लो मोशन भी वहाँ इम्प्लीमेंट करिए जहाँ पर फैक्चुअल पॉइंट हो, क्योंकि first reading very very important for your study. और साथियों, रीडिंग के दौरान हमेशा अपने पास कलरफुल स्केच वगैरह ज़रूर रखने चाहिए, पेन वगैरह रखने चाहिए, हाइलाइटर रखने चाहिए, जो भी आपके पास प्रोवाइड हो अवश्य ही कलरफुल पेन का ज़रूर प्रयोग करें। उसका कारण है साथियों, जो तथ्यों के जो प्रकार होते हैं वो विविध प्रकार के होते हैं और जो रंगों का महत्व होता है वो एक स्थायी महत्व होता है हमारे जीवन में। तो साथियों, मेरे द्वारा जब फर्स्ट रीडिंग किया जाता था तो बहुत ही तेज़ गति से रीडिंग किया जाता, साथ में जितने इम्पोर्टेंट फैक्ट होते थे हर एक पेज को मैं क्या करती थी, एक अलग कलर से रंगती थी। जैसे मान लीजिए पानीपत का युद्ध कब हुआ, प्रथम कब हुआ, द्वितीय कब हुआ, तृतीय कब हुआ, ठीक है। इसी प्रकार से ये मान लीजिए कि अशोक के कितने शिलालेख है, कौन से शिलालेख कहाँ कहाँ पाए गए, किस शिलालेख में क्या क्या कहा गया, ये सब कुछ। तो शिलालेखों को एक अलग कलर से मैं कलर करती थी, ठीक है। जितने युद्ध हैं उसको एक अलग कलर से करती थी। इससे क्या होता था साथियों कि जब आप फर्स्ट रीडिंग में ये सारी प्रक्रिया को अपना लेते हैं तो आप फील करेंगे कि जब आप क्वेश्चन सॉल्व करने बैठते हैं तो आपके सामने से वो fact total as a colourful रूप में वो उभरने लगता है और आप हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन सही करने के कंडीशन में हो जाते हैं, यदि आप उस फैक्ट को बहुत ही अच्छे तरीके से रिवीजन सेकेंड बार नहीं भी कर पाए हैं तो। ये फर्स्ट रीडिंग का मैं आपको बेनिफिट बता रही हूँ। तो आप अवश्य इस तरीके को अपनाइए कि पहला जो रीडिंग हो आपका तीव्र गति से हो, लेकिन जितने भी फैक्ट हो उसको कलरफुल हाईलाइट से ज़रूर हाईलाइटर का प्रयोग करेंगे, ठीक। और दूसरा जो आपका जो रिवीजन होगा उसमें आपका क्या करना होगा साथियों, मैं क्या करती थी, जो दूसरा रिवीजन होता था जो कि काफ़ी ख़ास होता था, ठीक है, और उसमें मैं क्या करती थी कि प्रयास ये होता था कि हर एक पेज को मैं अच्छे से समझूं और समझने के क्रम में तीन से चार लाइन में उस किताब का समरी मैं उस किताब के पेज पे ही कॉर्नर में मैं लिख देती थी। इससे क्या फ़ायदा होता था, आपका जो आंसर राइटिंग का जो अभ्यास है वो भी काफ़ी अच्छे स्किल में डेवलप हो जाएगा। कम शब्दों में आप अपने बातों को अच्छे से अभिव्यक्त कर सकते हैं। और भविष्य में जब आप सक्सेस हो जाएंगे, जब शासन प्रशासन का हिस्सा बनेंगे, तब ये स्किल आपके लिए बेहद उपयोगी होगा। जब दस पेज का कोई लेटर है या कोई प्रकरण है बताया गया और उसको आपको कम शब्दों में बैठक वगैरह में या ब्रीफिंग वगैरह में उसको एक्सप्लेन करना है, उस पर कार्य करना है, तो ये सारे स्किल आपके वहाँ पे इम्प्लीमेंट होते हैं। साथ में मेंस एग्ज़ाम में, अदर एग्ज़ाम की मैं बात कर रही हूँ, वहाँ पे यूज़ होते हैं, क्योंकि समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा के मेंस एग्ज़ाम में जब ऐसी राइटिंग आप करेंगे तो वहाँ पे चुनौतियाँ, समस्या के समाधान आदि जहाँ प्रयोग करेंगे वहाँ पे इस स्किल का आप प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से साथ ही एक मैं संक्षिप्त फैक्ट शीट अपने किताब के कॉर्नर में ही अवश्य ही लिख देती थी। इससे क्या होता था कि वो किताब का बहुत ही अच्छे तरीके से तैयारी होता था। तीसरे क्रम में मेरे द्वारा स्वयं ही प्रश्न बनाया जाता था। कभी भी मैं प्रैक्टिस सेट के रूप में प्रीवियस क्वेश्चन के अलावा किसी भी प्रैक्टिस सेट को नहीं लगाई हूँ, बल्कि मैं स्वयं जो प्रैक्टिस सेट के लिए प्रश्न बनाती थी उसी को सॉल्व करती थी। साथियों, आप मार्केट में जितने भी प्रैक्टिस सेट देखेंगे उस वो उतने उपयोगी नहीं होते हैं जितने कि आपके I S, P C S, R O, A R O exam के लिए जो प्रीवियस के क्वेश्चन होते हैं। यदि आप आई एस की तैयारी कर रहे हैं उस कंडीशन में भी आपको प्रीवियस क्वेश्चन से बेहतर प्रैक्टिस सेट कोई नहीं होगा। यदि आप आर ओ ए आर ओ की एग्ज़ाम दे रहे हैं तो इस कंडीशन में भी प्रीवियस क्वेश्चन के अलावा कोई प्रैक्टिस सेट बेस्ट नहीं होगा। एज वेल एज फ्रेंड्स, जो आप यूपी सबॉर्डिनेट का एग्ज़ाम दे रहे हैं, अपर सबॉर्डिनेट का, उस कंडीशन में भी आपके लिए प्रीवियस क्वेश्चन से बेस्ट कोई प्रैक्टिस सेट नहीं होगा। और इसके अलावा आप जो स्वयं का सेल्फ जो प्रैक्टिस सेट बनाते हैं उसका कोई उपाय नहीं होता है, क्योंकि ये आपके पुस्तक की तैयारी करने का एक महत्वपूर्ण आधार होता है। तो ये तीन चरण आपको मैं बताई रिवीजन का तरीका। ये तीन चरण आप अपनाएँ अपने रिवीजन में। पहले तीव्र गति से पढ़ने के साथ फैक्ट को आप अंडरलाइन कर दिए, ठीक है। दूसरे संक्षिप्त फैक्ट किए जो कि रिवीजन का एक सेकंड मोड है। तीसरा, जब आप प्रश्न बनाएँ तो इस दौरान भी आपकी किताब अच्छे से आपका रिवीजन हो गया और एक तरह से ऐसा रिवीजन हो गया जैसे मान लीजिए आप चाय पे चर्चा कर रहे हैं अपने घर में तीन चार मित्रों के साथ कि इस जैसे कि अफ्रीका में कौन-कौन से श्रेणी हैं, अमेरिका में कौन-कौन से श्रेणी है, रॉकी जो श्रेणी है वो कैसे नॉर्थ अमेरिका से प्रवाहित होके कितना लंबा जा रहा है, कैसे हिमालय की जो श्रेणी है वो सबसे विश्व की ऊँची श्रेणी है। तो आप देखते हैं जब आप चर्चा करते हैं अपने फ्रेंड के बीच अपने पढ़ाई से रिलेटेड तो सारे फैक्ट विश्लेषण एकदम याद हो जाता है। वही प्रक्रिया सेम आपके ये स्टडी के तरीका मैं आपको बता रही हूँ कि पहला चरण आपका तीव्र गति से रीडिंग एज वेल एज जो फैक्ट है इम्पोर्टेंट उसको अंडरलाइन। सेकेंड हैंड आप ये जो जो संक्षिप्त फैक्ट है जो कि आप समरी के रूप में अपने बुक्स पे लिख रहे हैं वो है। और थर्ड आपका जो प्रश्न स्वयं बनाना है, जब स्वयं प्रश्न बनाते हैं तो आपका जो सबकॉन्शियस माइंड है वो काफ़ी ब्रॉड हो जाता है और वो किताब एकदम मानिए कि एकदम आपका अपना प्योर फ्रेंड बन जाएगा। अब आइए जो अन्य तरीका मेरे द्वारा बताया गया वो है विश्लेषण, एक से दो बार। साथियों, आप देखेंगे जब आप फर्स्ट रीडिंग किताब का लगाते हैं तो उसमें से बहुत से ऐसी चीज़ें होती हैं जिसको दोबारा पढ़ने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। फर्स्ट रीडिंग जब आप करते हैं तो you feel कि ऐसे मैक्सिमम उसमें टर्म्स होते हैं जिसको दोबारा पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है। अतः जब सेकंड रिवीजन करें तो इस प्रकार के विश्लेषण की पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। जैसे मान लीजिए आप हिस्ट्री का ही सिंधु घाटी सभ्यता की विशेषताएँ पढ़ रहे हैं, एक बार जब आप विशेषता जान गए कि हाँ ये नगरीकृत सभ्यता है, इसकी ये ये विशेषताएँ हैं, सामाजिक स्थिति ऐसी थी, नारियों का उत्तम स्थिति थी, यहाँ पे नारियाँ श्रृंगार प्रिय थी, यहाँ की अर्थव्यवस्था समुन्नत था, यहाँ पे खेती के लिए ये था, लेकिन इसके साथ आपके कुछ फैक्ट हो जाते हैं जिसको तैयार करना ज़रूरी होता है। सेकेंड रिवीजन में एसेंशियल होता है, वो क्या है, कहाँ से क्या प्राप्त किया गया, क्योंकि ये भूलने का थोड़ा सा चांस रहता है, इसलिए सेकेंड रिवीजन में आप फैक्चुअल जितने उसको पढ़ेंगे। अब इसी एग्जाम्पल को मैं इकोनॉमिक्स में आपको बताती हूँ। अब जैसे साथियों, एक बार जब कॉन्सेप्ट आपका जीडीपी, जीएनपी, प्रति व्यक्ति आय, फिस्कल डेफिसिट, मुद्रा का अवमूल्यन, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र में जब हो जाता है सारा कॉन्सेप्ट क्लियर, तो क्या पॉसिबल है कि दोबारा उसको अपना पढ़ाई करेंगे उसके लिए? नहीं, संभव बिल्कुल नहीं है। इकोनॉमिक्स बस समझने का सब्जेक्ट है। एक बार आप समझ जाते हैं तो सेकेंड रिवीजन में जो महत्वपूर्ण फैक्ट होते हैं, तथ्यात्मक आंकड़े होते हैं, बस उसको ही पढ़ना होता है। और इस प्रकार से साथियों, स्मार्ट स्टडी के इस चरण में आप सफलता के बेहद करीब होते हैं। कहा जाता है कि यदि आप स्मार्ट स्टडी करेंगे तो सफलता भी प्राप्त करेंगे, बेहतर रैंक भी प्राप्त करेंगे। तो हमेशा स्मार्ट स्टडी को अपनाइए, एक सुसंगत तरीके से अपने स्टडी को आगे बढ़ाइए। तो साथियों, विश्लेषण के क्रम में आप प्रथम बार में ही पूरा तय कर लीजिए कि आपको क्या-क्या दोबारा पढ़ना है। जो दोबारा पढ़ना हो उसको आप हाइलाइटर से हाईलाइट कर लीजिए। तथ्य, अब आते हैं तथ्य। तथ्य के लिए आप रिवीजन प्रत्येक दिन एक घंटा जरूर निकालिए, क्योंकि 40% क्वेश्चन तथ्य से रिलेटेड होते हैं। जैसे मान लीजिए आर्टिकल है, कॉन्स्टिट्यूशन के जो भी आर्टिकल है 395, वो आपको बार-बार रिवीजन करने होंगे, ठीक है। अदर हैंड जितने भी अमेंडमेंट है उसको भी पढ़ने होंगे। तथ्य क्या है, किस फसल में कौन सा राज्य प्रथम, द्वितीय, तृतीय है, किस खाद्य संसाधन में कौन सा देश प्रथम, द्वितीय, तृतीय है। तथ्य क्या है? तथ्य है कि कौन सी नदी कहाँ से उद्गमित हो रही है। तथ्य क्या है? कौन सी नदी किस नगर के किनारे प्रवाहित हो रही है। ये सारे तथ्य हो गए आपके। तो इसके लिए आप अवश्य ही एक घंटा प्रत्येक दिन दीजिए। और चौथा जो कि नेक्स्ट जो मैं बताने वाली हूँ, जो कि अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, वो है आपका आत्मविश्वास। साथियों, जब इस चरण को आप क्रॉस करेंगे तो आपका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होता है वो काफ़ी स्ट्रांग हो जाता है और इसके माध्यम से आप कोई भी परीक्षा बहुत ही आसानी से प्राप्त कर लेते हैं। साथ ही you can't believe, मैं कोई भी लक्ष्य बनाती हूँ अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस के बदौलत बहुत ही सहजता के साथ प्राप्त कर लेती हूँ। उसका कारण है कि मैं अपने लक्ष्य प्राप्ति के लिए सबसे पहले साइंटिफिक तरीका और उस लक्ष्य प्राप्ति के लिए तमाम विश्लेषण कर लेती हूँ। और जब विश्लेषण कर लेती हूँ कि अगर ऐसे नहीं हुआ तो ऐसे हुआ तो ऐसे, हर कंडीशन को मैं इम्प्लीमेंट एक कागज़ के रूप में पहले करती हूँ, उसके बाद उस पर वर्क डाउन करना शुरू कर देती हूँ। और जब वर्क करने लगती हूँ तो अपने आप सारा कुछ क्लियर होने लगता है कि हाँ, निश्चित रूप से इस एम्स को मैं इतने दिन में अचीव कर लूँगी। तो साथियों, आप भी अवश्य ही इस तरीकों को अपनाइए और रिवीजन को बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है आपकी स्टडी का। Without revision you can't success. Then friends, आप अवश्य ही रिवीजन को अपने स्टडी का अनिवार्य अंग बनाए बनाएँ और ये ध्यान रखें प्रत्येक दिन दो घंटा, जैसे मान लीजिए कोई किताब पढ़ रहे हैं नए तरीके से तो पढ़ते रहिए, लेकिन दो घंटा रिवीजन के लिए ज़रूर दें। ये जो भी मैं तरीका आपको बता रही हूँ साथियों, सुनिश्चित सफलता के लिए बता रही हूँ, ज़रूर अपनाइए। आप सभी को कोचिंग वोचिंग की कोई ज़रूरत नहीं है। आप जितना टाइम खुद के स्टडी पे देंगे, खुद के आत्मविश्वास को प्रबल करने के लिए देंगे, वही आपके लिए बेहद ज़रूरी है। कोचिंग बस आपको मार्गदर्शन प्रदान करता है और मेरा ऐसा मानना है कि यदि आप स्वयं का पहले परीक्षण अच्छे से कर लेंगे कि आपकी तैयारी का क्या स्तर है, तो आधा सफलता तो आपको वहीं पे मिल जाएगी और आधी जो सफलता है वो आपके साइंटिफिक स्मार्ट स्टडी आपको दिला देगा, जिसमें रिवीजन का सबसे महत्वपूर्ण योगदान है। तो साथियों, इसी आशा संदेश विश्वास के साथ मैं Seema Gupta आज विदा लेती हूँ कि निश्चित रूप से आप सभी अपनी सफलता के लिए रिवीजन के तरीके में कुछ बदलाव लाएंगे। जो तरीका ये बताया जा रहा है अवश्य ही एक दो दिन अपना कर आप देखिए, जब आपको लाभ लगे तो अवश्य ही इसको अपनाइए, क्योंकि साथियों कहा जाता है कि ज़रूरी नहीं है कि सब कुछ जीवन में आप अपने ऊपर ही प्रयोग करके सीखिए। कई बार होता है कि हम दूसरे से भी सीखते, इतिहास हमें क्या सीख देती है? इतिहास हमें अच्छे बुरे सब पक्षों की जानकारी उपलब्ध कराती है कि इस कंडीशन में ऐसा यदि हम व्यवहार किए रहते तो संभव था कि हमारे देश की तकदीर कुछ और होती, क्योंकि भारत की सभ्यता विश्व में प्राचीन भारत की मैं बात कर रही हूँ, सबसे समृद्ध सभ्यता थी। क्यों भारत के पतन होना आरंभ हो गया? क्योंकि भारत अपने इतिहास से कुछ सीखा नहीं। और आज वक्त आ गया है कि हम सभी अपने इतिहास से ज़रूर सीखें, न सिर्फ अपने लाइफ को ब्राइटफुल, हैप्पीफुल बनाने के लिए वर्क करें, बल्कि अपने कंट्री को भी ट्वेंटी वन सेंचुरी में ब्राइटफुल इंडिया की सदी बनाने के लिए कार्य करें। नमस्कार।